पहले अमिताभ ओझा आपके पास आ रही हूं। अमिताभ, जैसे गठबंधन की राजनीति में कहा जाता है ना, जब चारों तरफ से ये सुना जाए सब ठीक ठाक है, लेकिन अंदर की तस्वीर ही कुछ और होती है, कुछ गड़बड़ जाला जरूर यहां होता नजर आता है। कुछ ऐसी ही तस्वीर बिहार से नजर आ रही है क्या? क्योंकि बिहार में ना तो एनडीए की तरफ से कुछ सीट शेयरिंग को लेकर सुगबुगाहट और ना ही महागठबंधन की तरफ से।
जी बिल्कुल पूजा, देखिए बिहार से इंडिया गठबंधन की शुरुआत हुई थी और सबसे पहले टूटा भी तो बिहार में ही टूटा। 28 जनवरी को जब नीतीश कुमार की जेडीयू महा इंडिया गठबंधन से अलग हुई थी और सरकार बीजेपी की, लेकिन उससे पहले तक ये सीट शेयरिंग के लिए लेकर बात चल रही थी। जेडीयू के नेता लगातार कह रहे थे कि हम लगातार कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सीट शेयरिंग पर कोई बात नहीं हो रही है। सीधा आरोप Congress पे था। लेकिन देखिए अब बिहार में तस्वीर बदल चुकी है, जेडीयू एनडीए के साथ जा चुकी है, तो जो बाकी जो इंडिया गठबंधन की पार्टियां थी जो बिहार में थी, आरजेडी सबसे बड़ी पार्टी है, Congress है और भाकपा माले है, सीपीआई है, सीपीआईएम है। और <clears throat> अगर हम एनडीए की बात करें तो एनडीए में इस वक्त है जेडीयू है, बीजेपी है और साथ में जीतन राम मांझी की हम पार्टी है, उपेंद्र कुशवाहा हैं और अभी दो पार्टियों की तस्वीर साफ नहीं है, वो है मुकेश सहनी की वीआईपी और पप्पू यादव। लेकिन अगर हम बात करें अगर महा इंडिया गठबंधन की, तो यहाँ भी सीट शेयरिंग को लेकर तस्वीरें साफ नहीं है। पहले जहाँ ये कहा जा रहा था कि 16 सीट पे आरजेडी लड़ेगी, 16 पे जेडीयू लड़ेगी और भाकपा माले ने अपने लिए 5 सीट मांगी थी, Congress ने 10 सीट मांगी थी, लेकिन अब तस्वीरें बदल चुकी हैं और भाकपा माले ने साफ कहा है कि पहले उनके भी 18 विधायक हैं और जिस तरीके से जो उनका जनाधार है उस हिसाब को देखते हुए अब पहले जो जब जेडीयू थी तब सीटों की कमी थी, लेकिन अब वो भी 10 सीट पे की मांग कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ जो Congress का है वो जो पहले जो 6 सीट देने की बात थी वो भी 10 सीट मांग रहे थे, लेकिन पूरी तरीके से तस्वीरें साफ नहीं है। हालांकि इनकी पार्टी के नेताओं से अगर हम पूछे तो सीधा होता है कि एनडीए में कौन सीट का बंटवारा हो गया है कि हम बता हमारी में देरी हो रही है। और यहाँ देखिए तस्वीर बिल्कुल पहले आप पहले आप वाली है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम एनडीए गठबंधन की बात करें तो जेडीयू के नेताओं का 7 रुपये कहना है कि जब वो गठबंधन में शामिल हुए तो तमाम सीटें को लेकर, तमाम तालमेल को लेकर बातें पहले हो चुकी है, हालांकि इसकी घोषणा नहीं हुई है। लेकिन एनडीए में सबसे बड़ा जो पेज फंसने वाला है वो पेज फंसने वाला है एलजेपी को लेके। एलजेपी में चाचा भतीजे की पार्टी जो एलजेपी are है और एलजेपी है, उनको 6 सीट देने की बात हो रही थी, लेकिन वो कहाँ लेंगे, क्योंकि चिराग पासवान जमुई के साथ साथ वो चाह रहे हैं कि हाजीपुर की सीट पर लगातार दावे ठोक रहे हैं, तो चाचा जो हैं पशुपति पारस वो भी दावा ठोक रहे हैं, तो ये तस्वीर नहीं है। जीतन राम मांझी को एक सीट देनी है, लेकिन वो बीजेपी को एडजस्ट करना है कि वो कहाँ देंगे, और मोस्ट प्रोबेबली ज़्यादा ज़्यादा चांस है कि गया की सीट जो है उस पर जीतन राम मांझी का दावा है और एक सीट उन्हें एमएलसी में और एक उनको राज्यसभा में चाहिए था, ये उनकी बात थी। लेकिन जो तस्वीर सामने जो अंदर खाने की जो बात आ रही है उसमें ये आ रही है कि जेडीयू को बिहार में 12 से 13 सीट Congress बीजेपी देगी और साथ में यूपी में 1 या 2 सीट और साथ में झारखंड में 1 सीट और एक नागालैंड में एक लोकसभा सीट देने की बात हो रही है। यानी कि जो 16 सीट है वो बिहार में नहीं मिलेगी, उसे अलग अलग राज्यों में करेंगे ताकि जेडीयू अगर जीतती है तो उसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल सके और ये प्लानिंग के तहत काम चल रहा है, जो अंदर खाने की चर्चा है। अब ये माना जा रहा है कि 28 फरवरी को जेपी नड्डा आने वाले हैं बिहार, उनकी महागठबंधन के नेता, माफ करेंगे इंडिया गठबंधन के नेताओं के साथ नहीं, <clears throat> sorry NDA गठबंधन के नेताओं के साथ उनकी बात होने वाली है और उसमें 2-3 रैलियां भी करेंगे। और इसके बाद 2 मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आने वाले हैं और नीतीश कुमार उनके साथ मंच साझा भी करेंगे। और 3 मार्च को पटना के गांधी मैदान में महागठबंधन की बड़ी रैली होने वाली है, जिसमें Rahul Gandhi भी आएंगे।
ठीक है,
और माना जा रहा है कि उसके बाद सीट शेयरिंग को लेकर जो तस्वीरें हैं वो मार्च के पहले सप्ताह तक साफ हो जाएंगी, चाहे वो इंडिया गठबंधन की बात हो या फिर एनडीए की बात हो।
ठीक है, यानी मार्च का महीना बिहार की राजनीति के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही दिलचस्प रहने वाला है।